सबसे पहले हम देखेंगे फेस डिटेक्शन क्या होती है और ये कैसे वर्क करती है, इसके लिए कौन कौन सी चीज़ें इंस्टॉल करनी पड़ती हैं। तो फेस डिटेक्शन बेसिकली एक ऐसी कंप्यूटर technology है जिसके थ्रू हम डिजिटल इमेजेस के अंदर जो ह्यूमन फेसेस होते हैं ना, उनको आइडेंटिफाई करते हैं। फॉर एग्जांपल एक हमारे पास पिक्चर है, उसके अंदर मल्टीपल ह्यूमन हैं, उनके फेसेस हैं। तो फेस फेस डिटेक्शन का एल्गोरिदम क्या करेगा, वो ह्यूमन के जो फेसेस हैं उनको आइडेंटिफाई करेगा, उनको लोकेट करेगा इमेज के अंदर के वो किस किस जगह पर मौजूद हैं। तो उसके लिए हमारे पास जो एल्गोरिदम्स वगैरह हैं, जो लाइब्रेरीज़ हैं यूबंटू के अंदर, वो हम देखते हैं कौन सी हैं। सबसे पहले हमारे पास डी लिब है। डी लिब हमारे पास एक सी प्लस प्लस में लिखी गई एक लाइब्रेरी है जो कि क्रॉस प्लेटफॉर्म है। इसके अंदर हमारे पास डिफरेंट मशीन लर्निंग के एल्गोरिदम्स होते हैं जो कि रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स को सोल्व करने के लिए हम यूज़ करते हैं। इसमें इसकी जो एल्गोरिदम है उसमें कंप्यूटर विजन के एल्गोरिदम्स भी हैं जिनको हम यूज़ करके फेस डिटेक्शन को रन करेंगे। तो इसकी डिफरेंट एप्लीकेशन हैं डी लिब की। उसमें रोबोटिक्स के अंदर भी इसके काफ़ी एप्लीकेशंस हैं, एम्बेडेड डिवाइसेस के अंदर है, मोबाइल फ़ोन्स में इसका काफ़ी इस्तेमाल है और डेस्कटॉप एप्लीकेशन में भी है। जैसे कि हमने कहा ये क्रॉस प्लेटफॉर्म है तो ये विंडोज़ में भी है, यूबंटू में भी है। यूबंटू के अंदर इसका एक पाइथन का रैपर है जिसको हम यूज़ करेंगे। तो अभी हम इसको देखते हैं कि ये कैसे इंस्टॉल करते हैं। डी लिब डी लिब इंस्टॉल करने के बाद, डी लिब इंस्टॉल करने के लिए हमें कौन सी लाइब्रेरीज चाहिए जो कि पहले इंस्टॉल होनी चाहिए, वो सब देखते हैं कौन कौन सी डिपेंडेंसी हैं जो हमने रिजॉल्व करनी है। तो ये नेक्स्ट वीडियो में हम देखते हैं। जी, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि हमारे पास फेस डिटेक्शन क्या होता है और कैसे वर्क करता है ये। जी, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि हमारे पास फेस डिटेक्शन क्या होता है और वो कैसे वर्क करता है, उसके लिए कौन कौन से रिक्वायर्ड पैकेजेस हैं, कौन सी लाइब्रेरीज हमने इस्तेमाल इस्तेमाल करनी है और उसके लिए एप्लीकेशन उसकी कौन कौन सी हैं, डी लिब की कौन सी एप्लीकेशंस हैं। तो अभी हमने फेस डिटेक्शन के लिए एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट किया है पाईचार्म के अंदर। तो उसके अंदर हमारे पास वर्चुअल इन्वायरमेंट है। उसके लिए जो हमने डिस्कस किया था, हमारे पास जो लाइब्रेरीज रिक्वायर्ड हैं वो हमारे पास एक हमारे पास सी मेक थी जो कि डी लिब के लिए एक ज़रूरी चीज़ है डी लिब को इंस्टॉल करने के लिए, तो वो हमने इधर इंस्टॉल कर लिया सी मेक। उसके बाद हमने डी लिब भी इंस्टॉल कर दिया है। उसके बाद हमने क्योंकि फेस डिटेक्शन का मॉड्यूल चलाना है तो उसके लिए फेस recognition का एक बिल्ट इन मॉड्यूल आता है पाइथन का, वो हमने इंस्टॉल कर लिया है। ये सब कुछ इंस्टॉल कैसे करते हैं, ये हम प्रोजेक्ट इंटरप्रेटर में जाते हैं, एक प्रोजेक्ट की सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद प्रोजेक्ट इंटरप्रेटर में जाकर हम ये प्लस का बटन दबाते हैं। इधर हमने कोई भी पैकेज इंस्टॉल करना हो तो हम उसका नाम लिखते हैं, फॉर एग्जांपल सी मेक है।
तो ये सी मेक का पैकेज है, ये हमने पहले इंस्टॉल किया हुआ इसलिए ब्लू हुआ हुआ है। तो सबसे पहले हमने सी मेक पे क्लिक करेंगे और इधर से इंस्टॉल पैकेज कर देंगे, तो ये सी मेक के पैकेज को इंस्टॉल कर देगा। क्योंकि हमने पहले किया हुआ है तो इसलिए मैं दोबारा इसको नहीं कर रहा। उसके बाद सी मेक करने के बाद हम डी लिब इंस्टॉल करते हैं। डी लिब इंस्टॉल करने के लिए डी लिब हमने इधर सर्च किया, ये ये अपीयर हो गया इधर, और उसके बाद में इंस्टॉल पैकेज करेंगे तो ये डी लिब इंस्टॉल हो जाएगा। जो पैकेजेस इंस्टॉल हो जाते हैं उनका कलर ब्लू हो जाता है। तो हमने डी लिब भी इंस्टॉल कर दिया। उसके बाद फेस recognition, फेस recognition, ये फेस अंडरस्कोर recognition ये भी हमने इंस्टॉल कर लिया है। तो ये सब कुछ हमने इंस्टॉल कर लिया है। तो इसके लिए इसके बाद हमारे पास काम क्या है, हमने इन चीज़ों को इस्तेमाल कैसे करना है। इसके लिए हम एक और पैकेजेस ओपन सी वी को, जो कि इमेजेस को रीड वगैरह करने के लिए, इमेजेस की मैनिपुलेशन करने के लिए हमारे पास एक पैकेज है, वो हम इंस्टॉल कर लेते हैं ओपन सी वी। वो हम इधर सर्च करेंगे ओपन सी वी पाइथन, ये इसका नाम है। तो इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं साथ, क्योंकि ओपन सी वी के थ्रू हम इमेजेस को रीड वगैरह करेंगे, इमेजेस को रीसाइज़ कर सकते हैं, इमेजेस को राइट कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, डिफरेंट किस्म की मैनिपुलेशन कर सकते हैं इमेजेस के ऊपर या वीडियोस के ऊपर ओपन सी वी के थ्रू। ये हमारे पास पाइथन का एक रैपर है जिसको हमने इंस्टॉल कर लिया है। अब हम एक फेस डिटेक्शन का मॉड्यूल बना सकते हैं क्योंकि हमने सारे रिक्वायर्ड पैकेजेस इंस्टॉल कर लिए हैं। अब हम एक पाइथन की फ़ाइल बनाएंगे जिसके अंदर हम एक फेस डिटेक्शन सिस्टम बनाते हैं। उसमें हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले एक कोड करेंगे जिसके थ्रू हम देखेंगे कि एक ह्यूमन जो फेस होता है वो कैसे डिटेक्ट होता है कि इमेजेस के इमेज के अंदर से। सबसे पहले हम एक इमेज इनपुट करेंगे। इमेज इनपुट करने के बाद उसको रीड करेंगे। रीड करने के बाद हम उसके ऊपर फेस डिटेक्शन की जो लाइब्रेरी है उसके डिफरेंट टूल्स को यूज़ करके हम उसके फेस लैंडमार्क्स वगैरह, उसके डिफरेंट जो फेस के एट्रीब्यूट्स हैं वो, वो देखेंगे और फिर उसकी इनकोडिंग निकालेंगे। तो ये सब कुछ हम भी हम देखते हैं।